आप देख रही है MNS News सच जरूरी है नमश्कार आप देख रहे MNS News लाइव आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ मर्शी तो आए जानते देश और दुने की तमाम बड़ी खबरें दिल्ली में मामुली विवाद में चले चाकू और बंदुक दो यूवकों की संसनी खेज हत्या दरसल राज़ानी दिल्ली के भलस्वा डेरी थाना इलाके में दोहरे हत्याकान से संसनी मज गई इस एरिया में एक यूवक की गोली मार कर हत्या तो दूसरे की चाकू से गोद कर हत्या कर दी गई जबकि इस दौरान दो यूवक गंभी रूप से घायल हुए हमलावर मौके वारदात से फरार होके इन घटनाओं को लेकर कई घंटे तक बुराड़ी और भलस्वा डेरी थाना पुलिस सीमा विवाद में उलजी रही तकरीबन तीन घंटे तक सीमा विवाद के चलते मौके पर ही एक यूवक खशो पड़ा रहा लेकिन उसे उठाया नहीं गया घंटों सीमा विवाद के बाद भलस्वा डेरी थाना पुलिस ने मामले की जाच शुरू की परीजनों का कहना है कि दोपर के वक्त से मोबाइल को विवाद होता है ये घटना दिल्ली की कारगील कॉलोनी और समता विहार कॉलोनी के पास हुई है जिसमें दो गुटों के भी जमकर चाकू बाजी हुई और गोली भी चलाई गई इस मामले में की यूवक की चाकू लगने और दूसरे की गोली लगने से मौत हो गई है वही दो अन्य यूवक को चाकू मार कर गंभीर रूप से घायल कर दिया जिनका जहागिर पुरी के बाबू जग जीवन राम में प्रात्मिक इलाज के बाद हालत बिगडते हुए देखे हायर सेंटर फेरर कर दिया गया है 30 सितंबर शनिवार देर, शाम, कारगिल कॉलोनी और समतव यहर कॉलोनी की बीच कुछ लड़कों का जगड़ा हुआ देखते ही देखते जगड़ा खूनी खेल में तबदील हो गया बताय जा रहा है कि हमले में आजाद नाम के यूवक की चाकू से गोद कर हत्या कर दी गई वहीं साहिल और एक अन्य यूवक गंभीर रूप से घायल है किसी के साथ साथ हिमान्शु नाम के एक और यूवक की गोली मार कर हत्या का मामला सामने आया है नज़र डालतें एक और खबर पर अलीगड में आठ साल की बच्ची की हत्या कर लाश बोरे में डाल बात्रूम में छुपाई फिर खुद ही करने लगा था तलाश दरसल यूपी के अलिगड में 8 साल की बच्ची से बेरैमी से हत्या कर दी गई मर्डर के बाद बच्ची की लाश को एक बोरे में डाल कर घर के बातरूम में छुपा दिया गया बच्ची काफी देर तक घर नहीं लोटी तब उसकी तलाश शुरू हुई जिस आरोपी ने बच्ची का कतल किया वही उसे घंटो देर तक तलाश में लगा रहा वो खुद ही बच्ची के माता पिता से कह रहा था कि अब इतनी देर हो गई शायद बच्ची नहीं मिले लेकिन जब पुलिस ने घर के आसपास के इलाके के CCTV फुटेज को चेक किया तो शक 20 साल के युवक सुहालीन पर गया क्योंकि बच्ची से आखरी बार उसी ने पैसे दे कर मसाला तंबा को मंगवाया था बच्ची दुकान से खरीद कर ले भी आई थी उसी के बाद से वो ल अरोप में उसके परिवार के दो और लोगों को हिरासत में लिया है पुलिस ये जाश कर रही है कि कहीं बच्ची से रेप के बाद उसकी हत्या तो नहीं की गई फिलाल इसकी पुस्टी पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के बाद ही हो पाएगी रुक करतें एक और खबर का प्रेम प्रेमिका ने शादी से मना किया फिल्म स्टाइल में जंगल में बुला किया मर्डर दरसल मध्यप्रदेश के पन्ना में प्रेमी ने प्रेमिका को फिल्मी स्टाइल में मौत के घाट उतार दिया इस घटना के बाद शाहनगर छेत्र में संसनी फैल गई लेकिन पुलिस के लंबे हाथ शातिर प्रेमी के खूनी तक पहुंची गया और पन्ना पुलिस ने आरोपी प्रेमी को गिरफतर कर जेल की सलाकों के पीछे पहुंचा दिया पुलिस ने बताये कि प्रेमी प्रेमी का से शादी करना चाह रहा था लेकिन प्रेमी का शादी नहीं करना चाहती थी लड़के को चर्म रोग भी था जिसे देखकर लड़की किसी भी सूरत में उससे शादी नहीं करना चाहती थी लेकिन वो बार बार दबाओ बना रहा था। इस तरह जब प्रेमी का शादी के लिए नहीं मानी तो जंगल में ले जाकर धार दार हतियार से उसकी हत्या कर दी। उसकी तरह शाद अगर से अपने स्कूल के लिए निकल थी लेकिन वह स्कूल नहीं पहुँच सकी थी और ना ही वह घर वापस लटी इस जिससे परिशान होकर परीजनों ने तलाज शुरू की लेकिन उसका कोई सुरग नहीं मिला तब जाकर परीजनों ने शाद अगर थान पन्ना कटनी रोट पर निर्माना धीन तोल प्लाजा के पास रितुआ के जंगल में करीब 200 मेटर अंदर पड़ी है जिसकी जानकरी पुलिस के वरिस्ट अधिकारियों को दी गई पुलिस अधिक्षक साई क्रिश्न एस थोटा ने अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक आरती सिं अधिक्ते मोबाइल में देखने के लिए प्रेस्टोर से मनस्नीज टीवी आप डाउनलोड करें इंस्टा, ट्वीटर, फेस्बूक और अन्य शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलबद है आप हमारे चानल को लाइब भी देख सकते हैं www.msnews.tv.com पर फिल